किसी ने लिखा है एक कविता, Aasan Nahi Hota Ek Pratibhashaali Stree Se Prem Karna। इसे मैं अपने स्वर में सुनाने जा रही हूँ। Aasan नहीं होता एक प्रतिभाशाली स्त्री से प्रेम करना, क्योंकि उसे पसंद नहीं होती जी हुजूरी, क्योंकि उसे पसंद नहीं होती जी हुजूरी, झुकती नहीं वो कभी जब तक न हो रिश्तों में प्रेम की भावना। तुम्हारी हर हाँ में हाँ और न में न कहना वो नहीं जानती। तुम्हारी हर हाँ में हाँ और न में न कहना वो नहीं जानती, क्योंकि उसने सीखा ही नहीं है झूठ की डोर में रिश्तों को बांधना। वो नहीं जानती स्वांग की चाशनी में डुबोकर अपनी बात मनवाना। वो नहीं जानती स्वांग की चाशनी में डुबोकर अपनी बात मनवाना। वो तो जानती है बेबाकी से सच बोल जाना। वो तो जानती है बेबाकी से सच बोल जाना। फिजूल की बहस में पड़ना उसकी आदतों में शुमार नहीं। फिजूल की बहस में पड़ना उसकी आदतों में शुमार नहीं, लेकिन वो जानती है तर्क के साथ अपनी बात रखना। वो क्षण क्षण गहने कपड़ों की मांग नहीं किया करती। वो तो संवारती है स्वयं को अपने आत्मविश्वास से। वो तो संवारती है स्वयं को अपने आत्मविश्वास से, निखारती है अपना व्यक्तित्व मासूमियत भरी मुस्कान से। तुम्हारी गलतियों पर तुम्हें टोकती है, तुम्हारी गलतियों पर तुम्हें टोकती है तो तकलीफ में तुम्हें संभालती भी है। उसे घर संभालना बखूबी आता है, उसे अपना घर संभालना बखूबी आता है और अपने सपनों को पूरा करना भी। अगर नहीं आता तो किसी की अनर्गल बातों को मान लेना। पौरुष के आगे वो नतमस्तक नहीं होती, पौरुष के आगे वो नतमस्तक नहीं होती, झुकती है तो तुम्हारे निस्वार्थ प्रेम के आगे, और इस प्रेम की खातिर अपना सर्वस्व न्योछावर कर देती है। हौसला हो निभाने का तभी ऐसी स्त्री से प्रेम करना। हौसला हो निभाने का तभी ऐसे स्त्री से प्रेम करना, क्योंकि टूट जाती है वो धोखे से, क्योंकि टूट जाती है वो धोखे से, छलावे से, पौरुषत्व के अहंकार से, और फिर जुड़ नहीं पाती है किसी शल्य उपचार से। जी हाँ, फिर जुड़ नहीं पाती है किसी शल्य उपचार से। धन्यवाद। कविता अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।